नमस्कार, मैं हूँ प्रखर प्रकाश मिश्रा और आप देख रहे हैं क्रॉस फायर। क्रॉस फायर में आज हमारे संग एक ऐसी कांग्रेस की नेत्री मौजूद हैं जिन्हें विरासत में राजनीति मिली और वो इस वक्त लखनऊ से कांग्रेस की सीट पर प्रत्याशी हैं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उत्तर प्रदेश की गंगा जमनी तहजीब, कांग्रेस का उत्तर प्रदेश से रिश्ता, खासकर इलाहाबाद से लेकर लखनऊ तक, और इसके बावजूद उस जमीन को उन्हें कैसे बचाना है, वो कैंट से जीती हुई हैं। मैं बात कर रहा हूं रीता बहुगुणा की। रीता जी, चुनौती कितनी बड़ी है आपके सामने इस वक्त, क्योंकि राजनाथ ने वो सीट खुद ऑप्ट कर ली है और वो बीजेपी के अध्यक्ष हैं।
देखिए, राजनाथ सिंह जी पूरे देश के लिए बड़ा नाम हो सकते हैं, पर लखनऊ के लिए वो एक आम राजनेता हैं। लखनऊ में वो सीएम रह चुके हैं, लखनऊ से वो, वो उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष रह चुके हैं और लखनऊ से एक बार चुनाव भी लड़ चुके हैं जो वो हार गए थे। तो लखनऊ से इतने साल रहने के बाद भी उनका जो रिश्ता बनना चाहिए था, जो कनेक्टिविटी होनी चाहिए थी, वो कतई नहीं है। सिवाय अपने भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के, वो शायद ही किसी को लखनऊ में कायदे से जानते हैं। दूसरी बात यह है कि लखनऊ बहुत नाराज है। लखनऊ नाराज इसलिए है क्योंकि वहां पे 25 साल से, 1991 के बाद से, सिर्फ 2012 का चुनाव छोड़ दीजिए विधानसभा का, एमपी वहां पर आज तक बीजेपी का 25 साल से, 25 साल से वहां पर जितने भी मेयर हुए सब भारतीय जनता पार्टी के। अभी जितने एमएलए हुए 2012 छोड़ के सब बीजेपी के, और दो तिहाई पार्षद भी भारतीय जनता पार्टी के। तो भले ही सरकारें यूपी में बदलती रही हों, मायावती हो, मुलायम हो, फिर बीजेपी हो, फिर हो, लेकिन वहां लगातार लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया। और आप ये देखिए कि उनका मुख्यमंत्री वहां रहा 7 साल, केंद्र में प्रधानमंत्री दिया लखनऊ ने, और आप चल के लखनऊ को देखिए, लखनऊ क्यों पहचाना जाता है, लखनऊ की पहचान क्या है? लखनऊ अपनी गंगा यमुनी सभ्यता के, संस्कृति के लिए, तहजीब के लिए जाना जाता है। वहां बुद्धिजीवियों का थिंक टैंक है, वहां सांस्कृतिक गतिविधियां बहुत होती हैं, वहां पर हिंदू मुसलमान के क्लैश में लोग यकीन नहीं करते, कॉम्पोजिट कल्चर के बारे में बात करें तो संयुक्त एक संस्कृति की बात करते हैं। और वहां लोग आते हैं, वहां की दुनिया भर से सैलानी आते हैं वहां का स्थापत्य देखने, वहां की गलियों में जाने के लिए जहां पर पुराना अवध का कल्चर पनपता है। आज वही गलियां सीवर के पानी से भरी हुई हैं। एक गली ऐसी नहीं है जिसपे आप चल सकें, कूड़े का माल लगा हुआ है, वहां पर सीवर का पानी घरों में आ रहा है, बिजली नहीं है, हालात इतने गंदे हैं कि हर साल कई सारे लोग मर जाते हैं क्योंकि वहां पर महामारी जैसी स्थिति हो जाती है। तो अगर 25 साल में भारतीय जनता पार्टी, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, मेयर, एमपी, एमएलए, पार्षद सब लेकर लखनऊ के सूरत हाल नहीं आया।
आपने ये कहा कि वो मुख्यमंत्री भी रहे, आपने कहा कि उन्होंने वहां पे काम नहीं किया 25 साल से, लेकिन इसके बावजूद वहां पे जो काडर है वो अटल बिहारी वाजपेयी की कॉन्स्टिट्यूएंसी मानी जाती है। ये माना जाता है कि अगर उनकी चिट्ठी आ जाए, लालजी टंडन जीत जाते हैं, उनकी खड़ाऊ रख के बैठ जाते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी का सपोर्ट वहां पे है, उसको आप कैसे फाइट करेंगी? हालांकि कास्ट फैक्टर को कांग्रेस देखती भी है और नहीं भी, लेकिन वहां 2.5 से 3 लाख ब्राह्मण हैं। वो ब्राह्मण किधर जा रहा है? क्योंकि 3 कैंडिडेट वहां पे ब्राह्मण लड़ रहे हैं। आप हैं, वहां पे सपा से भी ब्राह्मण है, वहां बसपा से भी ब्राह्मण।
खैर ये तो कोई आर्ग्यूमेंट नहीं हुआ। अभी मैं विधानसभा लड़ी, सभी ब्राह्मण लड़े थे और बाईस हजार वोट से जीती, वो वो इश्यू नहीं है, वो इश्यू नहीं है।
क्रॉस होगा।
इश्यू देखिए क्या है, अगर अटल बिहारी जी जीतते थे, अगर लालजी टंडन जीतते तो उसके फर्क कारण थे। लालजी टंडन वहां कॉर्पोरेटर से लेकर और मंत्री तक हुए, तो वो एक नहीं पच्चीसों मोहल्ले में उनकी पकड़ है। वो जरदोजी के कारीगरों के साथ उनका संबंध है। बीसों हजार जरदोजी की और चिकन के कारीगर उनके लिए काम करते हैं, उनके साथ उनकी कनेक्टिविटी है। और अटल जी वो एक मध्यम, क्या कहते हैं, मॉडरेट, मॉडरेट माने जाते थे।
मार्गीय, हाँ, मॉडरेट है,
वो अगर कट्टरपंथी, अगर हिंदुत्व की बात करते, अगर वो कट्टरपंथी आरएसएस की भाषा बोलते तो लखनऊ उनको कभी एक्सेप्ट नहीं करता। He was a moderate. Moderate का क्या होता है अनुवाद आप जाने, मध्यमार्गी थे, तो लोगों ने उनको स्वीकार कर लिया।
हाँ, मध्यमार्गी हैं वो
लेकिन अब जो हो रहा है, आरएसएस के नुमाइंदे हैं राजनाथ जी, आरएसएस के नुमाइंदे हैं मोदी जी।
राजनाथ।
अब सीधे से लखनऊ ये देख रहा है कि वो लखनऊ जो हिंदू मुस्लिम तहजीब को लेकर बड़ा हुआ, पला पनपा, आज क्या वो आरएसएस के चुने हुए आदमी को चुनेगा? तो इस बार देखिए लड़ाई फाइनली इंडिविजुअल्स की नहीं है। राजनाथ सिंह जी व्यक्तिगत रूप से भी बहुत पॉपुलर नहीं है, लोकप्रिय नहीं है, और जिस माध्यम से वो आए वो भी गलत है।
लेकिन दो चीजों को अगर आप देखती हैं, आपके पिता का समय रहा हेमवती नंदन बहुगुणा का मुख्यमंत्री रहे, इसके अलावा फिर नारायण दत्त तिवारी, मैंने इसलिए दोनों पहाड़ के नाम लिए क्योंकि इनके जमाने से भी आपकी कनेक्टिविटी होगी। उसको जब आप कहने जाएंगी, देखने जाएंगी, तो कितना गढ़वाली वहां पर मौजूद है, कितने पहाड़ के लोग हैं, उनको आप कैसे ले रही हैं? और इनका कहना है कि पूर्वांचल का आदमी वहां बहुत है, तो राजनाथ उनके माध्यम से भी चुनाव लड़ना चाहते हैं।
देखिए लखनऊ एक बहुत कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, वहां उत्तर प्रदेश का कोई ऐसा जनपद नहीं है जहां के लोग नहीं हैं। आप पूर्वांचल की बात करें तो मेरी तो पैदाइश इलाहाबाद की है, जो पूर्वांचल से आते इलाहाबाद के लाखों लोग हैं वहां पर। प्रश्न यहाँ क्षेत्रवाद का नहीं है, प्रश्न यहाँ जात का नहीं है। लखनऊ का कल्चर बहुत फर्क है, यकीन मान लीजिए। वहां पोलराइजेशन नहीं होता, वहां पर हमेशा लोग अपने विवेक से और मुख्य रूप से उम्मीदवार को देखकर वोट डालते हैं, सोच को देखकर वोट डालते हैं। मुझे नहीं लगता कि अब 2009 का चुनाव, अगर आप कहते हैं कि ध्रुवीकरण होना चाहिए, ध्रुवीकरण तो नहीं हुआ 2009 के चुनाव में, उससे पहले भी नहीं हुआ। तो मैं देखिए, अब कांग्रेस पार्टी ना जात के नाम पे वोट मांगेगी, ना क्षेत्रवाद के मांगेगी, ना वो किसी समुदाय विशेष के लिए वोट से वोट मांगेगी। हम तो बस इतना ही कहेंगे कि भाई लखनऊ की संस्कृति को बचाओ, यहाँ की तहजीब को बचाओ। और आप देखिएगा लखनऊ में बहुत बहुत ज़्यादा विरोध है भारतीय जनता पार्टी का, और जिस तरह से इन्होंने अपने बड़े नेताओं को अपमानित किया, उसका कितना भयंकर प्रभाव है लोगों के मस्तिष्क पर। आप बाहर से लोगों को लाकर टिकट दे रहे हैं, खूब सारे आप कांग्रेस से आपने लोगों को तोड़ा, अन्य पार्टियों से तोड़ा, तोड़ तोड़, किस बात की सुनामी है आपकी, किस बात का की लहर है आपकी, किस बात का मोदी फाइट कर रहे हैं आप देश को? अरे आपको बाहर से लोग इंपोर्ट करने पड़ रहे हैं। अस्सी सीटों में दो ही सीट हैं जो आप लड़ सके, मोदी जी और राजनाथ जी टॉप लीडर्स, और दो लीडर्स को हटाकर, वो यूपी के लीडर्स थे बीजेपी के, वो अपमानित हुए हैं। और ये अपमान का भी अच्छा असर बीजेपी के काडर्स पे नहीं पड़ा है।
लेकिन सिक्के का दूसरा पहलू भी है, कांग्रेस को लोग छोड़ के जा क्यों रहे हैं? ऐसा क्यों हो रहा है कि लोग कांग्रेस के साथ बात नहीं करना चाह रहे हैं?
उनके यहाँ क्या हो रहा है? आज जसवंत सिंह ने छोड़ा कि नहीं छोड़ा?
ये तो उनका झगड़ा है।
बात देखिए, ये जब चुनाव आते हैं तो कुछ लोग इधर से उधर, उधर से इधर पिछले बीस पच्चीस साल से आ रहे हैं। तो हमारा जो कमिटेड काडर है, जो कमिटेड लीडर्स हैं, वो तो सब चुनाव में लड़ रहे हैं, कांग्रेस पार्टी की तरफ से लड़ रहे हैं। अब एक दो कोई अगर किसी कारण से चले गए हों, अंतर्द्वंद की वजह से चले गए हों, या अपने बेहतर अपने का अपने क्षेत्र की समीकरणों को देख के उनको लगता हो कि बीजेपी के टिकट से हम जीत सकते हैं, पर ये अनैतिक है। एक ही धारा में एक जगह से दूसरी जगह जाएं तो भी समझ में आता है, पर विपरीत धारा में जाना भाई मेरे तो समझ में नहीं आता। जो लोग ऐसा करते हैं वो अनैतिक कार्य करते हैं।
लेकिन सतपाल जी के बारे में सोनिया जी ने कहा मेरा उत्तराखंड क्या, सतपाल क्यों चले गए? और यहां तक बात आई, फिर सफाई देनी पड़ रही है उनकी पत्नी को, और वो कह रही हैं कि मैं कांग्रेस में बनी रहूंगी, मैं नहीं जा रही हूं।
वो जो वहां पर उत्तराखंड में जो आप देख रहे हैं, मुझे लगता है दो बड़े जो वहां के नेता वो एक दूसरे की आंख से आंख नहीं देख सकते, उसका शायद प्रतिफल है, लेकिन ये भी गलत है। नहीं जाना चाहिए था सतपाल महाराज जी को, वो सीनियर आदमी है, बहुत प्रतिष्ठित हैं, उनकी बहुत बड़ी फॉलोइंग है देश में, कांग्रेस के साथ इतने दिनों से हैं, कांग्रेस उनको इतना सम्मान देती है। अब उनका ये जाना इस वक्त पर मेरे ख्याल से,
लखनऊ के लिए आपके नजर में क्या अच्छा हो? कांग्रेस पे भ्रष्टाचार के आरोप हैं, कांग्रेस के ऊपर यह है कि उसने सुरक्षा देश की नहीं की, पाकिस्तान से वो रिश्ते बनाने की बात करता है, बी हेडेड हमारे सैनिक कर दिए जाते हैं। सबसे बड़ी बात, आप उत्तर प्रदेश से बाहर क्यों हैं पिछले 20 सालों से?
ये बात आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा। देखिए, हमको भी तकलीफ है इस बात की कि उत्तर प्रदेश पिछले बीस पच्चीस सालों से पूरी तरह से जातिवाद से ग्रस्त हो चुका है। ये जब मंदिर का मूवमेंट चला तो मंडल, मंदिर, जब ये मूवमेंट चला तो दलितों ने भी अपना मूवमेंट तेज कर दिया। तो एक तरह से फ्रैगमेंट हो गए। मुलायम सिंह जी उभर गए, जब चरण सिंह जी ने शुरू किया था पिछड़ों का मूवमेंट, तो पिछड़ों का अपने नेता बन गए, दलितों के अपने नेता बन गए, हिंदुत्व का पूरा भार अपने ऊपर बीजेपी ने स्वतः ही ले लिया। तो ये सारा जो था वो कहीं ना कहीं कास्ट डिवीजन होता चला गया। तो हमारे यहाँ कास्ट बहुत बड़ा फैक्टर बन गई है। इसलिए कांग्रेस जो कास्ट की बात नहीं करती, जाति की बात नहीं करती, धर्म की बात नहीं करती, संप्रदाय की बात नहीं करती, वो पिछड़ गई।
लेकिन आप लोग तो लगातार मुसलमानों की ही बात करते हैं। आप ही के ऊपर तो ये आरोप है कि आप ही लोग तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं।
ये बहुत अच्छी बनी, बहुत अच्छी बात है। कोई भी जनतंत्र हो, जो असलियत है उसको अकलियत की बात करनी चाहिए। जो बहुसंख्य है उनके ऊपर जिम्मेदारी की अल्पसंख्यक की बात करे, क्योंकि हर देश में हम भी, हमारे हिंदुस्तानी भी कहीं ना कहीं अल्पसंख्यक हैं। एशिया में जाए, जब लंदन में कुछ होता है तो कितना कष्ट हम लोगों को होता है। तो हम समझते ये हैं कि is the duty of the majority to protect the minority. घर का जो सबसे कमजोर बच्चा होता है, सारा घर उस पर तवज्जो देता है। तो अगर आपके सिस्टम में कुछ लोग ऐसे हैं जो उपेक्षित हैं, गरीब हैं, चाहे वो दलित हो, पिछड़े हो, आपके अकलियत हो, और किसके लिए कांग्रेस ने नहीं किया? मनरेगा क्या सिर्फ आ, आ, इनके माइनॉरिटी के लिए दिया? क्या हमने जो एनआरएचएम दिया, जो खाद्य सुरक्षा अधिनियम दिया, जो हमने राइट टू एजुकेशन, शिक्षा का अधिकार कानून दिया, ये सारे कानून, या भू अधिकरण अधिनियम दिया, आप ये बताइए किस जात को है टारगेटेड? लेकिन अगर हम ये कहें कि भाई ये जो हमने दिया है, जैसे मान लीजिए हमने कहा कि हमने इंदिरा आवास योजना दी है, तो इस इंदिरा आवास योजना में पंद्रह प्रतिशत आप मुसलमानों, गरीब मुसलमानों को भी दे दीजिए, बाईस प्रतिशत दलितों को भी दे दीजिए, जो गरीबी की रेखा के नीचे उनको दीजिए, और कुल पंद्रह परसेंट जमा कर दिया, तो इसमें तकलीफ क्यों है? इस समय हमारे जो मुसलमान भाई बहन हैं, माइनॉरिटी, उनकी शिक्षा का स्तर बहुत गिर गया है। शिक्षा के स्तर को अब देखिए कैसे उठाया जा रहा है, बेहतर हो रहा है। मॉडर्नाइजेशन हुआ मदरसा का, मदरसों का आधुनिकीकरण हुआ, उसी में से एक आईएएस निकल गया लड़का।
Cross Fire में अभी वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, आप कहीं मत जाइएगा। ब्रेक के बाद लौटेंगे तो जानने की कोशिश करेंगे ऐसा यकीन क्यों है रीता बहुगुणा को कि कांग्रेस उत्तर प्रदेश में बेहतर करेगी, और रीता बहुगुणा ये कह रही हैं कि लखनऊ उन्हें जिताएगा। जानेंगे रीता बहुगुणा से इस ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। क्रॉस फायर में हमारे संग मौजूद हैं रीता बहुगुणा, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। कांग्रेस के ऊपर आरोप यह लगता है कि आपको गरीब ब्राह्मण नहीं दिखाई पड़ते हैं, आपको और जो गरीब तबके के लोग हैं वो नहीं दिखाई पड़ते हैं। जम्मू कश्मीर के अंदर ब्राह्मण जो है उसे बाहर निकाल दिया गया, जमीनें छीन ली गई, घर छीन लिए गए, उनके संग जस्टिस कौन करेगा?
ये बिल्कुल गलत है, नहीं होना चाहिए था। उनके केसेस चल रहे हैं, वहाँ की गवर्नमेंट जो है वो बार बार कहती है वापस आओ, लेकिन वहाँ के माहौल ऐसे नहीं है कि आदमी वापस जा सके। वो भी गलत है। उन वहाँ पर भी किसी तरह से दोनों समुदायों को मिलकर रहने की कोशिश करनी चाहिए। बट प्रॉब्लम वहाँ क्या है कि वही है कि बॉर्डर, क्योंकि हमारा कश्मीर बटा हुआ है तो वहाँ पर क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म होता है। उसकी वजह से डर से जो हिंदू वहाँ से निकले वो वापस जाने की हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं। पर इसका मतलब ये नहीं कि it is right, it is absolutely wrong. अब ये बात जो आपने कही कि क्यों गरीब ब्राह्मण नहीं देखता, मैं आपसे पूछती हूँ कि जब हमने शिक्षा का अधिकार कानून दिया तो उसमें क्या गरीब ब्राह्मण बच्चे को या जो भी बच्चा गरीब हो अमीर हो जैसा भी हो, अगर वो जाता है स्कूल में तो उसको बस्ता नहीं मिल रहा क्या सरकारी स्कूल में? उसको यूनिफॉर्म नहीं मिल रही, भोजन नहीं मिल रहा, जूता नहीं मिल रहा, सब कुछ मिल रहा है। इसलिए मिल रहा है क्योंकि वो सरकारी स्कूल में पढ़ रहा है। लेकिन जो लोग अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में डालते हैं उनको बेनिफिट नहीं मिलता। तो अगर गरीब अपने बच्चे को भेज रहा है और उसको मिल रहा है तो हमें ईर्ष्या नहीं होनी चाहिए।
ईर्ष्या की बात नहीं, बात ये आप समानता की बात कर रही हैं, आप अंत्योदय की बात कर रही हैं और आरक्षण अब जाटों को दे दिया गया। क्यों नहीं ये बात आ रही है कि आमदनी के हिसाब से ही आरक्षण दिया जाए? ये बात क्यों नहीं आ रही? क्रीमी लेयर के नीचे वाले और ऊपर वाले, गरीबी की रेखा के नीचे वाले और ऊपर वाले, इसका गलत इस्तेमाल हो रहा है और देश जो है जिस स्थिति में पहुंच गया, आज आपके पास अच्छी प्रतिभा नहीं बच रही है, सब पलायन हो रहा है।
हर जगह योग्य हैं, हर जगह अयोग्य हैं, मौका दिया गया है। इस पर बहुत चर्चा पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के बाहर हो रही है। क्रीमी लेयर के बारे में हो रही है। बहुत सारे स्टेट्स ने क्रीमी लेयर को निकाला भी है। बहुत सारे स्टेट्स ने अति पिछड़ों को दलितों में, अति पिछड़ों को पिछड़ों में अलग से आरक्षण भी दिया है। लेकिन अगर आप ये कहें कि आरक्षण समाप्त हुई तो गलत होगा। लेकिन हाँ, अति पिछड़े कैसे आगे आए, अति पिछड़े दलित कैसे आगे आए, अति पिछड़े पिछड़े कैसे आगे आए, ये दो इसके आधार हैं। एक तो कुछ ऐसे सरकारें नियम बनाएं कि वो आगे आ सकें। दूसरा, समाज को खुद सोचना चाहिए, समाज को खुद सोचना चाहिए कि जब हम ऊपर उठ गए हैं तो हमें दूसरों को मौका देना चाहिए।
और गरीब सवर्णों का क्या होगा?
ये समाज के अंदर से ये आवाज, परिवर्तन हमेशा सिर्फ कानून से नहीं बनते, ये इंटरनल अवेकनिंग से बनते हैं।
एक जागरण होना चाहिए समाज के अंदर। नहीं, गरीब ब्राह्मण को भी तो व्यवस्था देखिए ऐसा है, व्यवस्थाएं तो उनके लिए भी है ना। आने एनआरएचए में तो सबके लिए है, अगर आपका मनरेगा है तो सबके लिए, कर्ज माफी हुई तो सबके लिए हुई। ये ऐसा नहीं, सोशल ग्रुप्स आपका क्यों नहीं है?
नौकरी में तो जगह नहीं देते उसको,
फिफ्टी परसेंट तो रिजर्वेशन है ही नहीं, पचास प्रतिशत तो मुक्त है रिजर्वेशन से, पचास फीसद में सब है, पचास तो ओपन है। हमारे बच्चे, आपके बच्चे, सबके बच्चे उसमें कम्पीट करते हैं। लेकिन जो निर्बल वर्ग है, जो सर्दियों से प्रताड़ित हुआ है, पिछड़ा है, उसको मौका मिलना चाहिए। लेकिन उसमें जो आगे बढ़ गए उन्हें खुद सोचना चाहिए कि अब पीछे से भी लोग आगे आए।
आपने बहुत अच्छी बात कही, निर्बल वर्ग। एक लफ्ज बार बार इस्तेमाल होता है महिलाओं के लिए कि ये अबला है। ये आधी आबादी इस बार बहुत इंपॉर्टेंट है हर आदमी के लिए, कांग्रेस के लिए भी, बीजेपी के लिए भी, और बात कर रही है सपा और बसपा भी, अभी टाइम है। आपको क्या लगता है ऐसी स्थिति में कैसे महिलाएं आपसे जुड़ें और महिलाओं का वोट अगर कांग्रेस को मिलेगा तो कैसे मिलेगा? आपका एजेंडा क्या है?
भाई महिलाओं के लिए तो बहुत स्पष्ट है, जो कुछ आज तक महिलाओं के लिए हिंदुस्तान में हुआ वो सिर्फ और सिर्फ तब हुआ जब कांग्रेस पार्टी की सरकार थी। अब आप यूं देखिए, भारतीय जनता पार्टी पहले जनसंघ थी, भारतीय जनता पार्टी, इनका कभी कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष महिला हुई नहीं हुई। इनकी हमारे स्टेट में, हम बाकी स्टेट्स की नहीं जानते, उत्तर प्रदेश जो सबसे बड़ा प्रदेश है, एक बटा छह आबादी, और वहां पर इनके जितने भी अध्यक्ष हुए सब पुरुष, एक भी महिला अध्यक्ष हुई नहीं हुई। कांग्रेस ने एनी बेसेंट से लेकर और सोनिया गांधी तक, और उत्तर प्रदेश में सुचेता कृपलानी से लेकर मुझ तक, आधा दर्जन से ज्यादा औरतों को प्रदेश का अध्यक्ष बनाया, राष्ट्र की हमारी अध्यक्ष राष्ट्रीय अध्यक्ष में रुक जाइए, वो भी क्यों दी, हमारी वजह से वो भी हुआ, उनको बनाया।
वो कहना है हमने तीन तीन चीफ मिनिस्टर दिए हैं।
अब लखनऊ में पांच सीटें हैं विधानसभा की, है ना, और बीजेपी का आप कहते हैं बड़ा वर्चस्व था, सब अटल जी के साथ थे, पांच में से एक भी महिला को कभी दिया? पच्चीस साल से आप जान रहे हैं कि ये पांचों सीटें हमारी आए हैं, तो आप एक महिला को क्यों नहीं एडजस्ट कर सके? देखिए महिलाओं के लिए चाहे वो कमीशन रहा हो, चाहे महिलाओं के लिए सोशल वेलफेयर बोर्ड रहा हो, चाहे महिलाओं के लिए उनको वित्त निगम रहा हो, या महिलाओं को आरक्षण हो, पंद्रह लाख महिलाओं को अगर किसी ने एम्पावर किया स्थानीय निकायों में, पंचायत से लेकर और मेयर तक, कांग्रेस पार्टी के सरकार ने किया। महिलाओं के लिए देखिए निर्भया फंड खड़ा किया गया। भारतीय जनता पार्टी कुछ भी कहे, वो मुझे बताएं, सात साल में जब उनका यहाँ शासन था, एक चीज बताएं जो उन्होंने महिलाओं के लिए की हो, नथिंग। सो you see, चाहे वो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट अरे तो, तो हमने तो राष्ट्रपति बना दिया, leader of leader of the house बना दिया।
लीडर ऑफ अपोजिशन जो उनकी है वो सुषमा राज़ी हैं, वो कहते हैं हमने सुषमा स्वराज दिया। वो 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 कह रहे हैं राजस्थान की चीफ मिनिस्टर महिला हैं, वो सीधे तौर पे आपको बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमने तो उमा भारती को भी चीफ मिनिस्टर बनाया था।
वो सिर्फ कांग्रेस के दबाव से, जब कांग्रेस ने महिलाओं को तेजी से आगे बढ़ाया, सोनिया जी के, के, के पहल पर पहले तो इंदिरा जी हमारी प्रधानमंत्री थी, आप कुछ कहें, लेकिन हमारी राष्ट्रपति, लीडर ऑफ द हाउस और हमारी चेयरपर्सन, हमारी स्पीकर, सारी औरतें हुई। कभी इतिहास रचा हम लोगों ने। उन लोगों ने शीला दीक्षित को हमने यहाँ बैठाया, तब उनको लगा कि हमें भी किसी को बैठाना चाहिए। सीधी सी बात है, महिलाओं को हमने जब सशक्त किया तब भारतीय जनता पार्टी उनको घेरने लगी, वरना वो कीर्तन भजन ही कराते हैं औरतों से, माफ करिएगा। महिलाओं को क्या हक नहीं है कि वो अपनी प्रतिभा के अनुसार जीवन में कुछ कर सके? जब हमने महिलाओं को एम्पावर किया तब बीजेपी आगे आई। जब यूथ की बात, युवा भी, जब राहुल गांधी जी ने 2004 से युवा की बात शुरू करी, उसके पहले राजीव जी ने की, जब युवा की बात कांग्रेस ने शुरू करी तब इनको भी होश आया। तब चले मोदी जी 15 साल में तो कभी नहीं गए थे, अब इस कॉलेज में जा रहे हैं, उस स्कूल में जा रहे हैं, क्यों? ये भी हमसे उन्होंने सीखा। हमने युवाओं को मजबूत करना शुरू किया, उनको जागरण हुआ।
सुरक्षा क्यों नहीं कर पाए आप? आप सुरक्षा क्यों नहीं कर पाते हैं महिलाओं की? ये बात पूरे देश पे लागू हो रही है और ये बातें उठ रही हैं।
ये देखिए, दुर्भाग्यपूर्ण सरकार की नीति नहीं, किसी भी समाज में महिलाओं की सुरक्षा एक कानून आप बना सकते हैं, सरकार पुलिसिया प्रबंध कर सकती है, लेकिन जब तक आपकी मानसिकता नहीं बदलेगी। देखिए, बहुत पुरुष प्रधान समाज है हम लोगों का, पूरा एशिया का, एशिया के किसी भी आप देश में जाइए,
आपके मैनिफेस्टो में क्या आ रहा है इस बार महिलाओं के लिए?
वो तो मैनिफेस्टो बना होगा। देखिए, हम लोगों ने अपनी अपनी राय दी है और महिलाओं के महिलाओं की सुरक्षा का विषय, महिलाओं के आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक सशक्तिकरण का विषय, हम लोगों ने सारे विषय लिए हैं और महिलाओं के लिए बहुत पक्की सोच है। आर्थिक शक्ति महिलाओं के हाथ में आनी चाहिए।
लखनऊ बड़ा क्रांतिकारी रहा है, चाहे अठारह सौ सत्तावन की बात हो, बेगम हजरत महल के समय से लेके, और फिर लखनऊ में भी कहा जाता है मुस्कुराइए कि आप लखनऊ में हैं। आप लखनऊ वालों से क्या कहना चाहती हैं? लखनऊ वाले अगर मुस्कुरा के आपकी तरफ आए,
मुस्कुरा के नहीं, मैं तो लखनऊ वालों से अपील करूंगी, अपने हालातों पे आपको नाराजगी और गुस्से का इजहार करना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी, समाजवादी और बहुजन समाज पार्टी ने 25 वर्षों में आपके शहर की दुर्दशा की है।
क्या दे देंगे आप?
आपको अपने शहर का अगर सुधार करना है तो आप कांग्रेस के उम्मीदवार को जिताइए। देखिए, शीला दीक्षित जी ने दिल्ली की सूरत बदली। अगर इन लोगों ने लखनऊ की उपेक्षा की है तो उपेक्षा पे उनको सजा मिलनी चाहिए। मुझको मौका दें, मैं जब एक जनप्रतिनिधि जागृत होता है, जब एक जनप्रतिनिधि की अगर बात नहीं सुनी जाती, वो शोर करता है सदन के अंदर, सदन के बाहर। आप उठाकर देखिए लखनऊ के विषय पे कितने सवाल पिछले 25 साल में पूछे गए होंगे पार्लियामेंट में, कुछ नहीं।
आप क्या देना चाहती हैं लखनऊ?
मैं इसे चाहती हूं कि लखनऊ की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बहुत तेजी से बेहतर होना चाहिए। जेएनएनआरयू में जो पैसा जाता है उसका उचित उपयोग होना चाहिए। इतनी बुरी हालत है, पूरा शहर खोद के रख दिया, सीवर कनेक्ट नहीं हो रहे हैं। लोग देखिए, लोगों को बड़ी बड़ी बातें समझ में नहीं आती हैं। उनको साफ पीने का पानी चाहिए, उनको एक अच्छी सी सड़क चाहिए, उनको साफ नाली चाहिए, कूड़ा अंबार लगा हुआ है। आप जाइए भोपाल में और जगह देखिए कितनी साफ नगर है। हमारा लखनऊ देख लीजिए, कूड़े से पटा हुआ है।
मोदी का जवाब क्यों नहीं है आपके पास? मोदी जब कह रहे हैं टू जी है, मोदी कह रहे हैं आप कोल का घोटाला आप करते हैं, कॉमनवेल्थ का घोटाला आप करते हैं, आदर्श सोसाइटी घोटाला आप करते हैं, वो कहते हैं कि आप चौपर घोटाला भी करते हैं।
ये सारे अभी आरोप इन लोगों ने मन बहुत सारे इन्फ्लेट करके किया है। मैं पूछता हूँ, कारगिल में शहीदों के ताबूत का घोटाला इन्होंने नहीं किया क्या? इन्होंने क्या जूते खरीदने में हमारे बेचारे जो सैनिक वहां पर ठंड में बर्फ में चलते थे, उनके जूते दस नंबर मंगाकर उनके पैरों को गलने के लिए छोड़ा नहीं क्या? उन्होंने यूटीआई का घोटाला किया कि नहीं किया? उन्होंने ये जो आपके जो आ, क्या बोलते हैं वो बालको बालको का घोटाला था कि नहीं था? क्या क्यों नहीं आपने नहीं देखा कि किस तरह से इनका खुद का प्रेसिडेंट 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 खुद इनका प्रेसिडेंट घूस लेते हुए देखा गया?
और महंगाई?
क्या आपने इनके एक बड़े नेता को कहते नहीं सुना कि पैसा भगवान तो नहीं पर खुदा नहीं, खुदा से कम भी नहीं? देखिए बातें बहुत, भ्रष्टाचार उनके एक नहीं पच्चीसों उनके कार्यकाल के भ्रष्टाचार।
आप महिला हैं, आपने बजट बिगाड़ दिया।
लेकिन हम लोगों ने लेकिन हम लोगों ने जिसने भ्रष्टाचार किया, हम ही ने देखिए हमारी सूचना के अधिकार कानून से वो लोग पकड़े गए, लेकिन हम, हमारी सरकार अपराधी और कानून के बीच में नहीं आए। आज भ्रष्टाचार में सबसे भ्रष्ट सरकार कहाँ की है? मध्य प्रदेश की। आज भ्रष्टाचार में आप देखिए उठाकर सीएजी की रिपोर्ट, क्या पोजीशन है गुजरात की? मोदी मोदी आप बात कर रहे हैं लोग, वहां पर क्या सोलंकी जो इनका मछली पालन मंत्री है, मछली मारते मारते 400 करोड़ का घोटाला नहीं कर गया? और एसआईटी ने कहा इसके ऊपर इसके ऊपर मुकदमा दर्ज करो, और प्रदेश के मुख्यमंत्री मुकदमा दर्ज नहीं कर रहे हैं। नैतिकता की बात करने वालों में और उसको जीने में बहुत अंतर है। और मोदी जी सिर्फ एक भौकाल हैं, और ये भौकाल देखिए टूटेगा फटेगा। और इस चुनाव में आप देखिएगा लोग अभी भी, हिंदुस्तान के लोग बहुत सेक्युलर हैं, वो नहीं चाहते कि यहाँ किसी तरह का।
चलते चलते आखिरी सवाल, आप बाराबंकी में राहुल गांधी के संग रोड शो में थी, राहुल गांधी और सोनिया और प्रियंका का कितना असर इस बार उत्तर प्रदेश में होगा और 80 सीटों में से आप कितनी सीटें लेके आ रही हैं?
पूरी पार्टी मिलकर लड़ रही है, सब लड़ रहे हैं, और सही बात है, वो हमारा नेता है, हमको लीड कर रहे हैं, लेकिन बहुत कुछ मुअस्सर होगा हमारे उन सांसदों पर जिनको जनता ने जिताया था। तेईस सांसद, उनमें से ज्यादातर लोग अपनी सीटों को रिटेन करें, क्योंकि उनको पांच साल का मौका मिला था। केंद्र सरकार ने उनको बहुत मदद करी है विकास के कार्यों के लिए, और हम लोग जो सेकंड आए थे वो कोशिश करें। सिर्फ एक लीडर नहीं, पूरी टीम हमारे यहाँ लड़ती है। और आप देखिएगा तेईस से बढ़कर सीटें कांग्रेस की आएंगी। चौंकाने वाले रिजल्ट 2009 में थे, वही परफॉर्मेंस कांग्रेस अब फिर देगी।
साधना न्यूज से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। रीता बहुगुणा को लगता है कि लखनऊ बहुत समझदारी के संग अपने नेता को चुनता है। अब देखना यह है कि इस बार लड़ाई सीधे तौर पर मानी जा रही है राजनाथ सिंह और रीता बहुगुणा के बीच। लखनऊ किसको चुनेगा ये तो आने वाला वक्त तय करेगा, लेकिन ये भी माना जा रहा है कि जो उत्तर प्रदेश से ज्यादा सीटें लेके आएगा वही सरकार का गठन भी करेगा। सोलहवीं लोकसभा में उसी की सत्ता होगी। अब आने वाले टाइम में ये देश की जनता को तय करना है, लेकिन इतना जरूर हो सकता है कि अगर उत्तर प्रदेश ने जिसे प्यार दे दिया उसे दिल्ली ने भी दिल में रख लिया होता है। अब देखते हैं इस बार किसके साथ आने वाला सूरज विजय की रोशनी दिखाएगा। आज क्रॉस फायर में इतना ही। प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें साधना न्यूज के साथ। नमस्कार।